हाँ तो देखो मैं क्या कह रहा हूँ, कंपटीशन जो है, कंपटीशन से मतलब है यहाँ पर दो ऑर्गेनिज्म के बीच में ऐसा एसोसिएशन, अगर हम टेबल पे देखें वहाँ पर तो आप देखो उस टेबल से आपको समझ में आ जाएगा, ऐसा एसोसिएशन दो ऑर्गेनिज्म का जिसमें क्या हो, both is, both are in loss. ये देखो यहाँ पर मैं आपको कह रहा था कि मैं यहाँ एक करेक्शन कराऊँगा, तो जैसे जैसे आता जाऊँगा वहाँ पर मैं बोलता जाऊँगा। देखो कंपटीशन, कंपटीशन मतलब बोथ are in loss, दो ऑर्गेनिज्म का ऐसा एसोसिएशन जिसमें दोनों को लॉस हो रहा हो साथ में रहने पर। अब क्वेश्चन आया कि सर ये कंपटीशन जो होता है ये कैस, किस चीज के लिए हो सकता है? तो हमने कहा भाई कंपटीशन जो है वो फूड के लिए हो सकता है, कंपटीशन शेल्टर के लिए हो सकता है, या कंपटीशन जो है पार्टनर के लिए हो सकता है। फूड, शेल्टर या पार्टनर के लिए। अब ये कंपटीशन होता कितने तरीके से है? तो हम कहते हैं भाई कंपटीशन जो है ये कंपटीशन दो तरीके से हो सकता है, कंपटीशन दो तरीके से हो सकता है, intra specific competition and inter specific competition. Intra specific competition से मतलब है competition between the individuals of the same species, same species के दो इंडिविजुअल्स के बीच में होने वाला कंपटीशन। जैसे अगर दो कुत्ते आप एक किसी एक कॉमन, अ, जगह पर रह रहे हैं, तो अगर दो डॉग्स के बारे में मैं यहाँ कह रहा हूँ तो देखो इनके अंदर जो कंपटीशन होगा आपस में एक दूसरे के लिए, वो किसके लिए होगा? फूड के लिए, क्योंकि दोनों का फूड सेम है, दोनों का शेल्टर सेम है, इवन दोनों का पार्टनर जो सेक्स पार्टनर्स होते हैं वो भी सेम होते हैं। डॉग्स मतलब फीमेल डॉग तो वो सेम स्पीशीज से बिलोंग करेंगे, है ना। तो ऐसा जो कंपटीशन है वो इंट्रा स्पेसिफिक है। लेकिन अगर एक डॉग है और एक काउ है, ठीक है, और अगर उनके बीच में कंपटीशन मतलब दो डिफरेंट स्पीशीज के ऑर्गेनिज्म के बीच में, डिफरेंट स्पीशीज के ऑर्गेनिज्म के बीच में अगर कंपटीशन हो रहा है तो वो कंपटीशन इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन है। और ये कंपटीशन दो चीजों के लिए हो सकता है, फूड के लिए और शेल्टर के लिए, लेकिन दोनों का पार्टनर जो है, सेक्स पार्टनर जो होगा वो डिफरेंट होगा, तो उसके लिए नहीं होगा। यानी ज्यादा डेंजरस टाइप के जो कंपटीशन है, मोर कॉम्प्लिकेटेड जो है, वो कौन सा इंट्रा स्पेसिफिक जो कंपटीशन होते हैं वो ज्यादा खतरनाक होते हैं, क्योंकि यहाँ तीन चीजों के लिए कंपटीशन हो रहा है, फूड, शेल्टर एंड पार्टनर के लिए। जबकि इंटर जो होता है वो कंपैरेटिवली कम खतरनाक होता है, क्योंकि यहाँ ये दो ही चीजों के लिए हो रहा है, वो है फूड एंड शेल्टर।
ठीक है। अच्छा, कंपटीशन क्या क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज के अंदर होता है क्या? क्या क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज में होगा? तो हम कहते हैं नहीं, ऐसा कोई वो नहीं है। ऐसा कंपटीशन दो अनरिलेटेड स्पीशीज के बीच में भी हो सकता है जो किसी सेम रिसोर्सेज के लिए क्या कर रहे हो, कॉम्पीट कर रहे हो। दो अनरिलेटेड, अब डॉग्स एंड काउज अगर आप देखें तो दो, दोनों अनरिलेटेड है, आपस में एक दूसरे से कहीं कोरिलेटेड नहीं है, लेकिन कंपटीशन फे-, फेस करेंगे अगर दोनों सेम रिसोर्सेज, मतलब चपाती के लिए या उनके लिए अगर पालतू जान, घर में जो जा, जानवर है वो इस तरह का महसूस करे। इसका एग्जाम्पल लेके बात करते हैं अपन तो ज्यादा से अच्छे से समझ में आए कि दो अनरिलेटेड, अ, स्पीशीज के इंडिविजुअल कैसे कंपटीशन फेस करेंगे जब उनका रिसोर्स सेम हो। तो इसके लिए एग्जाम्पल यहाँ पर है हमारे दिया हुआ एनसीईआरटी में साउथ अमेरिकन लेक्स से। साउथ अमेरिकन जो लेक्स होती हैं उन लेक्स के अंदर, वहाँ साउथ अमेरिकन लेक्स के अंदर वहाँ पर नेटिव जो वहाँ के फिशेस हैं, है ना, वो क्या करती हैं, जू प्लैंक्टन्स को खाती हैं। वहाँ की जो नेटिव फिशेज है वो छोटी-छोटी फिशेज होती हैं वहाँ पर साउथ अमेरिकन लेक्स में, और जो जू प्लैंक्टन्स को खाती हैं। अब मा-, वहाँ एक माइग्रेटरी बर्ड है जो आती है, and that migratory bird is what, flamingo. तो जब फ्लेमिंगोज आती हैं यहाँ पर तो ये फिशेज और फ्लेमिंगोज आपस में दोनों के दोनों कॉम्पीट कर रहे होते हैं, किन के लिए, जू प्लैंक्टन्स के लिए। तो देखो दोनों अनरिलेटेड स्पीशीज है, फिश पाइसीज से बिलोंग कर रही है और फ्लेमिंगोज जो है बर्ड से बिलोंग कर रहे हैं, ब-, एव्स से बिलोंग कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि रिसोर्सेज दोनों का सेम है, फूड दोनों का सेम टाइप का है, जू प्लैंक्टन्स खा रहे हैं दोनों के दोनों, और इसलिए कंपटीशन होता है। ठीक है, तो कंपटीशन दो अनरिलेटेड स्पीशीज के बीच में भी हो सकता है। अगली बात, resources need not be limiting for competition. जरूरी नहीं है कि जब रिसोर्सेज लिमिटेड हो तब ही कंपटीशन होगा, तब ही कंपटीशन हो, तब तो होगा ही होगा। जब रिसोर्सेज लिमिटेड होंगे तब तो कंपटीशन होगा ही होगा, ठीक है। लेकिन जब रिसोर्सेज लिमिटिंग नहीं हो तब भी क्या हो सकता है, तब भी कंपटीशन हो सकता है। हमेशा एक सुपीरियर, एक सुपीरियर स्पीशीज के किसी एक हैबिटेट में प्रेजेंट होने पर वहाँ प्रेजेंट इंफीरियर स्पीशीज कंपटीशन महसूस करती है। एक टर्म यहाँ पर मैंने बोल्ड लेटर में दे रखी है, इंटरफेरेंस कंपटीशन। इंटरफेरेंस कंपटीशन से मतलब क्या है?
Feeding efficiency of one species may be reduced due to, due to the interfering and inhibitory presence of the other species, even if resources are abundant. Resources are abundant, resources खूब सारे हैं, फूड एंड स्पेस खूब सारा है, लेकिन फिर भी कई बार ऐसा होता है कि किसी एक स्पीशीज के प्रेजेंट होने पे दूसरी स्पीशीज ऑटोमेटिकली कंपटीशन महसूस करना शुरू करती है। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल मैं यहाँ पर समझने के लिए अगर बात करूं कि सपोज करो अगर किसी एक बंद कमरे में एक टाइगर को और आपको बांध दिया जाए और टाइगर के लिए भी रोज खूब खाना आए और आपके लिए भी खूब खाना है, स्पेस रूम इतना बड़ा है कि वो टाइगर भी आसानी से रह सकता है और आप भी आसानी से रह सकते हो, ठीक है, लेकिन उसके बावजूद भी आप टाइगर की सिर्फ प्रेजेंस होने के कारण कारण ही आप अपने आप में क्या करोगे, कंपटीशन महसूस करोगे कि कहीं ऐसा नहीं हो मैं सो जाऊं और ये मेरे को मार जाए खा जाए, जबकि फूड खूब सारा है, शेल्टर खूब आपके लिए, स्पेस भी खूब सारा है, सब कुछ है, है ना, बट स्टिल रिसोर्सेज अनलिमिटेड होने के बावजूद भी क्या हुआ, यहाँ पर कंपटीशन महसूस हुआ, ठीक है। तो कई बारी इंटरफेरेंस कंपटीशन महसूस करती है एक एक स्पीशीज किसी दूसरे स्पीशीज के प्रेजेंट होने पर भी, भले ही चाहे वहां रिसोर्सेज लिमिटेड नहीं हो। ऐसे ही हम कहते हैं कि कंपटीशन जो है it is a process in which what happen, fitness of the one species is significantly lower down in presence of the another species. किसी एक स्पीशीज की फिटनेस जो है, डार्विनियन फिटनेस याद करो, जिसको हमने आर कहा था, इंट्रिंसिक रेट ऑफ इंक्रीज जिसको हमने कहा था, है ना, पॉपुलेशन ग्रोथ मॉडल्स में, तो फिटनेस ऑफ वन स्पीशीज जो है वो सिग्निफिकेंटली अफेक्टेड होती है because of the presence of the another species. कैसे, क्या इस चीज को हम समझ सकते हैं? तो गैलापागोस आइलैंड का यहाँ पर एक एग्जाम्पल हम लेते हैं। अब पहली चीज तो गैलापागोस आइलैंड्स क्या है? गैलापागोस आइलैंड्स जो है पैसिफिक सी में, it's a series of the islands, छोटे छोटे से कई सारे आइलैंड्स की एक सीरीज है, थर्टी या थर्टी टू आइलैंड्स हैं, exactly I do not remember, but thirty या थर्टी टू आइलैंड्स का एक ग्रुप ऑफ this islands है। एंड इन गैलापागोस आइलैंड्स को हम living laboratory of the evolution कहते हैं। Galapagos island is called as living laboratory of the evolution. ध्यान देना, माने अगर आपको आज भी नेचर में इवोल्यूशन कैसे हो रहा है, अगर इस, इस चीज को स्टडी करना हो तो आप गैलापागोस आइलैंड्स को विजिट करो, यू विल सी वहां पर वास्तव में आपको इवोल्यूशन जो है दिखाई देता है, आप समझ सकते हो, उस चीज की स्टडी कर सकते हो। तो गैलापागोस आइलैंड में वहां पर एक टॉर्टोइस मिलता था जिसका नाम था एबिंगडन टॉर्टोइस, और एबिंगडन टॉर्टोइस हर्बीवोर होता है, हर्बीवोर होता है, घास फूस खाने वाला एनिमल है, हर्बीवोर है, और काफी स्लो, अ, मूवमेंट होता है, मतलब काफी स्लो एनिमल है ये देखा जाए तो। अब वहाँ क्या हुआ, वहाँ गोट्स को इंट्रोड्यूस कर दिया गया उन, उस गैलापागोस आइलैंड पे जहाँ एबिंगडन टॉर्टोइस जो है वहाँ मिलते थे, वहाँ गोट्स को इंट्रोड्यूस कर दिया गया। अब गोट्स जो कि एक फास्ट ब्राउजर्स होते in comparison to the Abingdon tortoise, यहाँ पर क्या हुआ, कुछ ही सालों में, कुछ ही साल, इन अ डिकेड, दस सालों के एक डिकेड के अंदर ही हमने क्या देखा, because of the presence of the goats, है ना, because of the presence of the goats, वहाँ से उस आइलैंड पे से एबिंगडन टॉर्टोइस जो है वो एक्सटिंक्ट हो गए। क्यों? ब्राउजिंग हैबिट इनकी स्लो थी, तो पहले जब गोट्स नहीं थे वहाँ गैलापागोस आइलैंड पे तो कंपटीशन नहीं था, ये आराम से सर्वाइव कर रहे थे। लेकिन जैसे गोट्स आई जो कि फास्ट ब्राउजर्स थी, इन्होंने कंपटीशन दिया यहाँ पर इन एबिंगडन टॉर्टोइस को, और ये इंफीरियर स्पीशीज वहाँ क्या हो गई, एक्सटिंक्ट हो गई एक ही डिकेड के अंदर। इसका मतलब, इसका मतलब किसी एक सुपीरियर स्पीशीज के साथ अगर कोई इंफीरियर स्पीशीज की कंपटीशन होता है तो हम कहते हैं कि इस कंपटीशन में क्या हो जाता है, इस कंपटीशन में जो सुपीरियर स्पीशीज है वो बच जाती है, इंफीरियर स्पीशीज क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है, एक्सटिंक्ट हो जाती है। किसने कहा ये? तो हम कहते हैं भाई ये कहा एक साइंटिस्ट ने जिनका नाम था गॉस, और इसको कहते हैं गॉस एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। गॉस का एक्सक्लूजन प्रिंसिपल कहा जाता है या competitive exclusion, principle of competitive exclusion कहा जाता है। तो पहली चीज तो गॉस कॉम्पिटिटिव, गॉस का प्रिंसिपल ऑफ कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन है क्या? तो जो अभी अभी मैंने कहा, गॉस के अकॉर्डिंग जब कभी भी किसी हैबिटेट में रिसोर्सेज लिमिटेड हो, रिसोर्सेज लिमिटेड होने चाहिए उसके लिए, रिसोर्सेज लिमिटेड हो और वहाँ अगर दो स्पीशीज के बीच में कंपटीशन हो तो हमेशा सुपीरियर स्पीशीज के प्रेजेंट होने के कारण वहाँ जो इंफीरियर स्पीशीज है कंपैरेटिवली वो क्या हो जाएगी, एलिमिनेट हो जाएगी, एक्सटिंक्ट हो जाएगी, और कौन बचेंगे, सुपीरियर स्पीशीज के ऑर्गेनिज्म बचेंगे। इसको कहा गया प्रिंसिपल ऑफ कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन या गॉस एक्सक्लूजन प्रिंसिपल।
गॉस ने ये कहा। लेकिन इसके साथ मैंने एक क्वेश्चन आगे साथ में दिया, will it be always conclusive? क्या वास्तव में ऐसा होगा ही होगा, हर बार ही होगा क्या ऐसा कि एक सुपीरियर स्पीशीज के प्रेजेंट होने पे इंफीरियर स्पीशीज खत्म हो जाएगी, एक्सटिंक्ट हो जाएगी? क्या हमेशा ऐसा होगा? Will it be always conclusive? तो हम कहते हैं नहीं, हमेशा ऐसा हो ये जरूरी नहीं है। क्यों? अपन बात करते हैं, एक सेकेंड। हाँ, तो ये चीज जो अपन बोल रहे हैं कि गॉस प्रिंसिपल जो है ये कहता है कि भाई सुपीरियर स्पीशीज जो है वो सरवाइव करेगी और इंफीरियर स्पीशीज जो है इवेंचुअली वहां से क्या हो जाएगी, एलिमिनेट हो जाएगी या एक्सटिंक्ट हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। अब मैंने इसके आगे जो ये क्वेश्चन बोला ना कि will it be always conclusive, क्या वास्तव में हमेशा ऐसा होता है क्या? क्या हमेशा ऐसा होगा कि हमेशा सुपीरियर स्पीशीज बच जाए और इंफीरियर स्पीशीज जो है, इंफीरियर स्पीशीज खत्म हो जाए? तो हम कहते हैं नहीं, not necessary. Gauss exclusion principle हमेशा कंक्लूसिव रहे ये जरूरी नहीं है। कई बार सेम रिसोर्सेस के लिए कॉम्पीट करते हुए भी स्पीशीज क्या होती है, they can coexist in different indefinite time के लिए, है ना। और उस केस में भी इंफीरियर जो स्पीशीज है वो एलिमिनेट नहीं होती है, एलिमिनेट नहीं होती है। वो वहां पर क्या करते रहते हैं, आपस में कंपटीशन कर है उनमें, है ना, लेकिन उसके बावजूद भी वो क्या है, खत्म नहीं होते। अब कंपटीशन होने के बावजूद खत्म नहीं हो रहे तो कैसे, फिर क्या करते हैं ऐसा? असल में वो क्या करते हैं, वो यहां पर कंपटीशन को रिलीज करने की कोशिश करते हैं। कंपटीशन को रिलीज करना, ध्यान से समझना, एक सेकेंड। तो देखो बेटा, क्या कह रहा हूं मैं यहां पर कि जरूरी नहीं है कि हर बार जो गॉस एक्सक्लूजन प्रिंसिपल है वो कंक्लूसिव हो, है ना। कई बार ही ये कंक्लूसिव नहीं भी होता है। अब कंक्लूसिव नहीं होता उसके क्या कारण हो सकते हैं? उसका एक कारण तो हो सकता है कॉम्पिटिटिव रिलीज, कंपटीशन को खत्म करना, कॉम्पिटिटिव रिलीज। कॉम्पिटिटिव रिलीज से मतलब है कि देखो अगर क्या है, किसी एक अगर किसी एक छोटे से एरिया में ही दो स्पीशीज रह रही होती तो कंपटीशन ज्यादा होता, लेकिन यही एरिया अगर बड़ा हो जाता इन दो के लिए रहने के लिए, है ना, तो डेफिनेटली ये आपस में एक दूसरे से क्या होता है, थोड़े दूर रह हो रहे होते, तो शेल्टर जो है उसकी परेशानी, उस, उसके लिए कंपटीशन जो है वो कम होता और उस केस में कॉम्पिटिटिव रिलीज होता।
A species whose distribution is restricted to a small geographical area, जिसका small geographical area के लिए डिस्ट्रीब्यूशन था, because of the presence of a competitively superior species, उसका ज्योग्राफिकल एरिया बढ़ जाता है, जो पहले छोटे से एरिया में मूव कर रहा था, because of the presence of the superior species, इस सुपीरियर स्पीशीज को हटाते ही इसका ज्योग्राफिकल एरिया बढ़ जाता है और ये लंबी दूरी तक या ज्यादा दूरी तक अपने आप को अब मूव कर पाता है, फ्री कर पाता है। एक जंगल में, एक जंगल में अगर मान लो टाइगर है यहाँ पर, हम्म, तो नेचुरली टाइगर यहाँ है तो डियर हमेशा अपने आप को इधर रखने की कोशिश करेगा। अगर टाइगर हमेशा इधर रहता है, इस जंगल में इधर रहता है, तो डियर्स हमेशा अपने आप को दूर रखने की कोशिश कर, करेंगे, यहाँ रहेंगे। लेकिन अगर मैं इस टाइगर को यहाँ से हटा दूँ, है, तो टाइगर हटाते ही अब इनको पता है कि यहाँ कोई कंपटीशन नहीं, अब इधर भी चल सकते हैं अपन घास खाने के लिए ये लोग, तो देखो ज्योग्राफिकल एरिया बढ़ गया, कंपटीशन रिलीज होते ही। अगर सुपीरियर स्पीशीज वहाँ से हट गई तो क्या होता है, जो इंफीरियर स्पीशीज है उसका क्या होता है, कंपटीशन रिलीज महसूस करती है वो, और वो क्या करना शुरू करती है, उसका ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन जो है ड्रामेटिकली इंक्रीज हो जाता है। जैसे यहाँ एक एग्जाम्पल के साथ आपकी एनसीईआरटी में इस चीज को समझा रखा है, आप एग्जाम्पल यही लिखना। कॉनेल्स एलिगेंट फील्ड एक्सपेरिमेंट के नाम से आपके एक्सपेरिमेंट वो दे रखा है। स्कॉटलैंड का एग्जाम्पल है, स्कॉटलैंड के रॉकी सी कोस्टल एरिया का एग्जाम्पल है ये। वहाँ उन रॉकी सी कोस्टल एरिया में एक आर्थ्रोपोड है ना, बार्नेकल, एक आर्थ्रोपोड है जिसका नाम है बार्नेकल, हम्म, बैलेनस जिसका नाम था, वो मिलता है। ठीक है, अब इस बार्नेकल की वहाँ पर दो तरह की स्पीशीज मिलती है। एक थोड़ा सा साइज में जो बड़ा है, सुपीरियर है in properties, and that is superior barnacle, जिसका नाम था बैलेनस। ठीक है, बैलेनस, उस बार्नेकल का नेम क्या है, बैलेनस। और ये सुपीरियर स्पीशीज है, यानी ये डोमिनेंट था वहाँ पर, कहा, उस रॉकी सी कोस्टल एरिया के अंदर। और उसी रॉकी सी कोस्टल एरिया के अंदर एक इंफीरियर बार्नेकल की स्पीशीज भी मिलती थी, चेथेलेमस, चेथेलेमस। तो सुपीरियर वन जो है उसका नाम है बैलेनस और इंफीरियर वन जो है उसका नाम है चेथेलेमस। तो जब बैलेनस इस रॉकी सी कोस्टल एरिया में जब वो थे, तो उस केस में यहाँ पर चेथेलेमस का ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन जो था वो काफी कंफाइंड था, वो ज्यादा ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं था।
लेकिन कॉर्नेल फ़ील्ड एक्सपेरिमेंट के दौरान जब इन सुपीरियर बार्निकल बैलेनस को यहाँ से हटा दिया गया तो क्या देखा कि सिग्निफिकेंटली ड्रामेटिकली इस चेथेलेमस का ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो बढ़ गया। क्यों? क्योंकि उसके लिए अब कंपटीशन जो हो रहा था because of the presence of superior barnacle Balanus वो कंपटीशन खत्म हो गया और इससे देखो उसका ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन बढ़ गया। तो एक्सक्लूजन नहीं हुआ। और दूसरा एक रिसेंट स्टडीज़ जो है वो क्या कहती हैं कि इस ये जो गॉस एक्सक्लूजन प्रिंसिपल है ये हमेशा कंक्लूसिव नहीं होता। उसका एक रीजन है कि क्या करा, ऑर्गेनिजम्स ने कंपटीशन को फेस करने के, के, के समय साथ साथ रहते हुए अपने आप को बचाने के लिए इन्होंने क्या करा, एक कॉन्सेप्ट सीख लिया और वो कॉन्सेप्ट है रिसोर्सेस की पार्टीशनिंग करना। रिसोर्सेस की पार्टीशनिंग कर लो। सिंपल से एग्जांपल से आप कभी इस चीज़ को समझना चाहो तो अगर आप कभी किसी सेंचुरी या किसी फॉरेस्ट में जाओ, जैसे रणथंभौर सेंचुरी अगर मैं एग्जांपल दूँ आपको, और वहाँ जाओ और वहाँ पर किसी वाटर बॉडी के आसपास बैठ जाओ, वाटर बॉडी के आसपास, वहाँ लेक्स जो होती है अंदर, है ना, और वहाँ बैठो और वहाँ बैठ के आप ऑब्जर्व करो नेचर को एंड अंडरस्टैंड दिस रूल. आप देखोगे कि वहाँ जो पानी पीने के लिए जो जानवर आते हैं उनका टाइम अलग अलग होता है। हर्बीवोर्स, डियर है, काउ है या कोई और हर्बीवोर्स है, यूजुअली आप देखोगे वो पानी पीने के लिए वहाँ पर उस, उन पॉन्ड्स पे या लेक्स पे तीन चार पाँच बजे तक आते हैं। और कार्निवोर्स जो है या बड़े वाले जो एनिमल्स, टाइगर है या और दूसरे, वो जब पानी पीने के लिए वहाँ आते हैं उस पॉन्ड पे, तो वो आते हैं इवनिंग में सिक्स सेवन के आसपास, है ना। तो रेयरली, बहुत रेयरली, बहुत कम केसेस होंगे कि कोई डियर या कोई काउ जो है शाम को छह बजे सात बजे जब टाइगर पानी पी रहा हो उस समय उस लेक पे बिल्कुल साथ साथ खड़े होकर पानी पीने की कोशिश करे, क्योंकि पता है उसको कि मैं पानी पीने जाऊँगा मारा जाऊँगा। रिसोर्सेस की पार्टीशनिंग, पार्टीशनिंग कर लो कि जब टाइगर पानी पीने जा रहा हो अपन मत जाओ, और अपन जब उस समय जाओ जब टाइगर नहीं आता हो। तो देखो सेम रिसोर्स पानी था, लेकिन उसके बावजूद भी इस रिसोर्सेस की उन्होंने क्या कर ली, पार्टीशनिंग कर ली, और इस तरह से उन्होंने अब कंपटीशन को क्या कर दिया, अवॉइड कर दिया, अवॉइड कर दिया, ठीक है। एंड इन दैट वे यहाँ उनके साथ साथ रहने के बावजूद भी, सुपीरियर स्पीशीज के वहाँ होने के बावजूद भी इंफीरियर स्पीशीज जो है क्या नहीं हुई, खत्म नहीं हुई, रिसोर्सेस की पार्टीशनिंग। यहाँ एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था मैकआर्थर। उन्होंने बर्ड्स के ऊपर एक एक्सपेरिमेंट किया और एक बर्ड होती है जिसका नाम है वार्बलर बर्ड।
इन वार्बलर बर्ड्स पे उन्होंने एक्सपेरिमेंटेशन जब किया तो उन्होंने देखा कि किसी एक प्लांट, एक प्लांट के ऊपर, सेम ट्री के ऊपर, है ना, पाँच closely related species of the warbler bird जो है वो साथ साथ रह लेती हैं बाय अवॉइडिंग कंपटीशन, को एग्जिस्ट करती हैं बाय अवॉइडिंग कंपटीशन। कैसे? उन्होंने अपनी बिहेवियरल डिफरेंसेस डेवलप किए अपने अंदर for the foraging activities. Foraging activities के लिए डिफरेंस अपने अंदर, उनमें उन्होंने क्या करा, अलग-अलग चीज सीखी। कैसे भैया, कोई अगर एक्स स्पीशीज फूड की सर्च में जा रही है तो बाकी चारों स्पीशीज जो है वाई, जेड, ए और बी, उस समय वो ट्रीज पर ही है। हम्म, ये खाना ढूंढ के जब आ गई तो फिर वाई गया, ये आ गई तब वो जेड गया, जेड आ गया तो ए गया, ए आ गया तो बी गया। एंड दैट वे एक स्पीशीज फोरेजिंग की जो उनकी हैबिट्स हैं, अलग-अलग टाइम आना और ट्री के ऊपर और अलग-अलग टाइम रहना, है ना, अलग-अलग टाइम आना, अलग-अलग टाइम के लिए रहना, ऐसे, ठीक है। इसके कारण वो एक ही ट्री पर क्या कर पा रही है, पाँचों की पाँचों तरह की स्पीशीज साथ साथ रह पा रही है और आसपास के एरिया में जो फूड है उसकी सर्च कर पा रही है। देखो रिसोर्सेज की पार्टीशनिंग की, और इस तरह से वो क्या हुआ, बचे। अब आप इसको इस तरह से मत जोड़ने ना कि चार हमेशा ट्री पर रहेंगी और एक ही जाएगी, फिर एक आ जाएगी जब बाकी उसमें से एक जाएगी और फिर चार रहेंगी। नहीं, हो सकता है तीन चल जाए, हो सकता है दो चल जाए। तो ट्री पे भी ट्री, जिस ट्री पे वो रह रही हैं पाँच तरह की स्पीशीज, उनमें कंपटीशन ट्री पर रहने के लिए, शेल्टर के लिए, स्पेस के लिए भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो अलग-अलग फॉरेजिंग हैबिटेट वाले और अलग-अलग टाइम पे वहाँ से क्या है उड़ के जा रहे हैं और फूड ढूंढ के लिए अपनी सर्च में। इसी में एक एग्जाम्पल और मैंने देखो यहाँ पर दिया, सेरेंगेटी प्लेन्स का ऑफ साउथ अफ्रीका, है ना। साउथ अफ्रीका में एक बहुत फेमस सेंचुरी है सेरेंगेटी, है ना। और आप देखो वहाँ सेरेंगेटी के अंदर ट्वेंटी स्पीशीज ऑफ एंटेलोप्स जो है, they are living together, feeding on different type of the vegetation. एक ही फॉरेस्ट में साथ साथ रह रही हैं, लेकिन उन्होंने क्या करा, अपना फूड जो है, जो वेजिटेशन है जिसको वो खा रही है, वो अलग अलग है। भैया मैं एक्स प्लांट को खाऊँगा और मैं वाई प्लांट को खाऊँगा और मैं जेड प्लांट को खाऊँगा, तो एक्स को मैं खा रहा हूँ इसलिए तू मत खाना, और जेड को मैं खा रहा हूँ इसलिए तू मत खाना। आपस में सेपरेट क्या कर रखा उन्होंने, इस तरह का पार्टीशनिंग ऑफ द रिसोर्सेज कर रखा है, और इस तरह से वो सब साथ रह रहे हैं वहाँ पर बचे हुए। तो कई बार गॉस एक्सक्लूजन प्रिंसिपल एक्सक्लूसिव हो, नॉट नेसेसरी। सुपीरियर स्पीशीज के होने से इंफीरियर स्पीशीज खत्म हो जाए, नॉट नेसेसरी। जरूरी नहीं है कि हर बार ऐसा हो ही हो। This is what this is called Gauss exclusive principle and it is not always conclusive. जो आगे वाला जो सेंटेंस मैंने बोला था, तो बात समझ में आ गई होगी मेरे हिसाब से या नहीं?